तो और मेरे भाइयों कैसे हो यार आप सब? देखो भाई यहाँ पे गाइस मैं फिलहाल अपना bgmi ओपन करने का ट्राई कर रहा हूँ। तो भाई देखो मेरे को ये नोटिस आ रहा है। अब यहाँ पे गाइस ये लिखा हुआ है कि भाई ये लोग अभी भी bgmi के अंदर बहुत कुछ चेंज कर रहे हैं। क्या क्या चेंज कर रहा है वो इस पर तुमको इस वाले वीडियो में बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए यहाँ पे गाइस मैं इस नोटिस को कैंसिल करूंगा। तो भाई फिर से मेरे को यही लिखा हुआ आएगा कि भाई bgmi का सर्वर अभी भी ऑनलाइन नहीं आया है। और अभी गाइस मैं तुम लोग को ले चलता हूँ भाई bgmi का ऑफिशियल डिस्कॉर्ड पे कि भाई इन लोगों ने डिस्कॉर्ड पे क्या क्या नोटिस दिया है हम लोगों के लिए, मतलब जो भी bgmi का प्लेयर्स है उसके लिए। सबसे पहले गाइस तुम लोग यहाँ पे ये नोटिस वाला वीडियो देखो और इस नोटिस का गाइस मेन मेन टॉपिक मैं तुमको भाई फिलहाल यहाँ पे हिंदी में पढ़ के बता दे रहा हूँ कि भाई यहाँ पे गाइस सबसे पहले bgmi का सीईओ ये बोल रहा है कि वो इंडिया को मोबाइल गेमिंग कैटेगरी में नंबर वन पे रखता है। और यहाँ पे गाइस उन लोगों ने सारे के सारे इंडियन ऑडियंस जो कि bgmi बैन होने के बाद भी bgmi खेल रहे होते हैं ना भाई, सबको thank you भी बोला है कि वो लोग गेम को सपोर्ट कर रहे हैं। और इंडिया में गाइस देखो क्राफ्टन का सीईओ ने ऑलमोस्ट हंड्रेड मिलियन डॉलर से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया है। और हाँ एक और बात गाइस देखो ये वाला गेम फिलहाल तीन महीने के लिए अनबैन हुआ है, मतलब 90 डेज़ के लिए। यहाँ पे गाइस मैं तुम लोग को फिलहाल दिखाता हूँ कि भाई ये गेम 90 डेज़ के लिए अनबैन हुआ है। 90 डेज़ के बाद गवर्नमेंट फिर से डिसाइड करेगी कि क्या इस वाले गेम को परमानेंट अनबैन करना है या फिर नहीं करना है, जो कि भाई यहाँ पे अभी तुम लोग अपना स्क्रीन पे देख सकते हो। और इसमें गाइस देखो बहुत सारा पॉलिसी चेंज किया गया, मतलब एक तो भाई देखो 18 साल से जितना भी नीचे वाला बंदा है ना वो सबको अपना पेरेंट का या फिर अपना बड़े भाई का गार्डियन का अपना मोबाइल नंबर ऐड करना होगा, तब जाके ही वो लोग गेम खेल पाएगा, जो कि भाई फिलहाल तुम लोग यहाँ पे अपना स्क्रीन पे देख सकते हो। एक और चीज़ ऐड किया गया है कि भाई यहाँ पे जो है गाइस अपना डाटा सिक्योरिटी का जो भाई सबसे मेन पॉइंट था उसको लेके भाई देखो बीजे वालों ने ये बोला है कि भाई डाटा जो है सिर्फ इंडिया में और सिंगापुर में ही ट्रांसफ़र किया जाएगा, वहीं पे स्टोर किया जाएगा और उस डाटा को हर कोई एक्सेस नहीं कर सकता है, सिर्फ कुछ बंदे जो टॉप के ऑफिशियल है वही एक्सेस कर सकते हैं। और अभी गाइस देखो तुम सबका यही सवाल होगा कि भाई अब सब कुछ बता दिया, अब टाइम बताओ भाई bgmi कब अनबैन होगा, कब भाई अपना 2.6 का अपडेट आएगा। तो भाई देखो या तो आज रात तक आ जाएगा या फिर कल सुबह तुमको छः या सात बजे तक अपडेट देखने को मिल सकता है, बहुत ज़्यादा चांस है। और अभी गाइस मैं तुम लोग को ये बता देता हूँ कि भाई अपडेट में तुमको क्या क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले अपना गाइस गेम के अंदर season C four S twelve add करेगा और भाई यहाँ पे guys season C four S twelve का तुम लोग मेन आउटफिट देख लो, ये वाला आउटफिट तुमको पूरे तरीके से फ्री में मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पे गाइस तुमको ये वाला सनग्लास भी मिलेगा पूरे तरीके से फ्री में। उसके बाद तुमको भाई ये वाला पैराशूट भी मिलेगा पूरे तरीके से फ्री में। और उसके बाद भाई तुमको ये वाला मिनी फोर्टीन का स्किन भी परमानेंट मिलेगा फ्री में। और यहाँ पे एक मास्क भी मिलेगा। और सबसे मेन चीज़ भाई अपना season C four S twelve का कॉन्करर फ्रेम, मतलब अगर हम लोग रैंक पुश करेंगे तो भाई वापस से अपने को कॉन्करर फ्रेम मिलना स्टार्ट हो जाएगा।
और यहाँ पे गाइस एक नया टाइटल भी गेम के अंदर ऐड किया गया है, जो कि भाई अभी यहाँ पे गाइस तुम लोग अपना स्क्रीन पे देख सकते हो। अब ये टाइटल तुमको कैसे मिलेगा भाई, देखो यहाँ पे गाइस जैसे ही अपना bgmi unban होता है ना, मतलब अनबैन तो हो जाएगा भाई, जैसे ही bgmi के अंदर 2.6 का अपडेट आता है तो भाई देखो इसमें गाइस तुमको एक वाव नाम का भाई अपडेट देखने को मिलेगा, वाव नाम का भाई तुमको एक फीचर देखने को मिलेगा। अब इस वाव मोड में ये होता है कि भाई तुम लोग खुद से खुद का मोड बना सकते हो। तुम लोग चाहो तो भाई एक पूरा इरेंगल को भाई तुम लोग मिरामार बना सकते हो, तुम लोग चाहो तो भाई एक रेस ट्रैक बना सकते हो। भाई तुम लोग जो भी मोड इसमें बनाओगे, अगर वो मोड भाई सबसे ज़्यादा खेला जाएगा तो भाई तुमको ये वाला टाइटल पूरे तरीके से फ्री मिलेगा। और अभी गाइस देखो गेम के अंदर ऑलरेडी बहुत कुछ चेंज होना स्टार्ट हो गया है। मतलब भाई इरेंगल का मैप चेंज होगा, पूरे तरीके से सब कुछ चेंज हो जाएगा। बहुत सारा भाई देखो कंपाउंड भी चेंज होने वाला है, बहुत सारा बिल्डिंग भी चेंज होने वाला है। तो बस तुमको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, एक से दो दिन का, इतने में ही गेम के अंदर अपडेट आ जाएगा। बाकी गाइस अभी तुम लोग क्या सोचते हो अपडेट के बारे में, तुम लोग मेरे को कमेंट करके जरूर से बताना। और हाँ एक और चीज़ मैं तुम लोग को बता दे रहा हूँ, जितने भी बंदों ने गाइस bgmi बैन के बाद कॉन्करर किया है और भाई उसको उसका कॉन्करर फ्रेम नहीं मिला है, वो भाई इसी अपडेट में तुमको फ्री में कॉन्करर फ्रेम देखने को मिल जाएगा, अगर तुमने भाई लास्ट टाइम कॉन्कर कर रखा है तो। और अभी के लिए हम लोग गाइस बात करते हैं अपना आज इस वाले गेम प्ले की। तो देखो भाई ये है गाइस मेरा आखिरी गेम प्ले, जो कि भाई मैंने लास्ट टाइम bgmi का सर्वर बैन होने के पहले खेला था। और अभी तो गाइस देखो इस वाले गेम के बाद भाई मेरे पास कोई भी गेम प्ले नहीं पड़ा है मेरे फ़ोन में, और ना ही गाइस मैं अभी फ़िलहाल Pubg Mobile या फिर पबजी के आर खेल रहा हूँ। मैं बस यहाँ पे वेट कर रहा हूँ bgmi unban का। और अभी अपने सामने एक बंदा है, अब ये वाला भाई साहब ओपन में लेट के रहता है। यहाँ पे गाइस मैं इसको नॉक किया, नॉक करने के बाद अभी हम लोग डायरेक्ट इस वाली टीम के ऊपर पुश करेंगे। और भाई देखो जैसे ही bgmi वापस से लॉन्च होता है ना भाई, तुम्हारा भाई 24 घंटा रैंक पुश करके हैशटैग बन जाएगा इंडिया के अंदर। और सोचा हूँ भाई मैं इस सीजन फटाफट ट्रिपल कॉन्करर लगा लूँ, अगर भाई bgmi जैसे ही अनबैन हो जाएगा तो। और यहाँ पे हम लोग इस वाले टीम को आराम से फिनिश करते हैं। इस टीम को मारने के बाद हम लोग भाई यहाँ पे फिर से अपना व्हीकल लेके निकलते हैं बंदे स्पॉट करने के लिए। और मेरे को अभी तक एक भी बंदा स्पॉट नहीं हुआ है। और तुम लोग इस मैच का ना एंडिंग मिस मत करना, बहुत खतरनाक एंडिंग है। यहाँ पे गाइस अभी हम लोग सीधा जोन का सेंटर आते हैं। मैं फिलहाल चारों बगल बंदे स्पॉट करने का ट्राई करूंगा। मेरे को भाई यहाँ पे सामने एक टीम स्पॉट हुआ है। अब मैं यहाँ पे वेट कर रहा होता हूँ ये टीम का ओपन में आने का। बंदा गाइस यहाँ पे व्हीकल में बैठने का ट्राई करेगा, बस देखते जाओ। मैं यहाँ पे बस स्कोप ऑन करके बैठा हुआ हूँ कि बस तू एक बार व्हीकल में बैठ तो जा। और यहाँ पे भाई ये वाला बंदा व्हीकल में बैठा, मैं फायर करता हूँ, लेकिन भाई यहाँ पे ये वाला बंदा अपना व्हीकल छोड़ के भाग जाता है। यहाँ पे देखो सामने एक नहीं दो बंदा है। अब यहाँ पे गाइस ये दोनों बंदा ओपन में आएगा। और इस टीम का भाई लोग देखो सबसे बड़ा गलती ये है कि भाई इस टीम ने अपना व्हीकल को सेफ नहीं रखा था। और यहाँ पे ये बंदा, एक बंदा लेफ्ट जा रहा है, एक बंदा राइट जा रहा है। तो मैं सबसे पहले राइट वाले बंदे को नॉक किया और यहाँ पे गाइस अभी टाइम था लेफ्ट वाले बंदे को मारने का।
बंदा ओपन में मैं यहाँ पे फायर करता हूँ और भाई मेरा एक भी बुलेट इसको टच नहीं हुआ है, मतलब बहुत खतरनाक स्प्रे मेरा। लेकिन फिलहाल के लिए मैंने वापस से सिक्स एक्स लगाया है और यहाँ पे गए हम लोग इस वाले भाई साहब को आराम से फिनिश करते हैं। अब इस टीम को मारने के बाद यहाँ पे भाई एक और बंदा जस्ट पीछे लेटा हुआ है। अब वो वाला बंदा स्नाइपर यूज कर रहा होता है। मेरे को भाई उसने पहले भी दो बार फायर करके मारा था, लेकिन भाई मेरे को बुलेट लगा नहीं। तो मैं यहाँ पे उसी बंदे को ढूंढ रहा होता हूँ जो बंदा मोसिन नकांट यूज कर रहा है। पता नहीं भाई कहाँ पे लेट के मार रहा होता है। लेकिन अभी के लिए इस वाले बंदे को स्पॉट करने के लिए ना मैं सबसे पहले इस वाले बिल्डिंग के ऊपर जाऊंगा और भाई तुम लोग देखना ये बंदा कहाँ पे लेटा हुआ है। बहुत खतरनाक लेवल का कैंपर है बंदा। गाइस मेरे सामने ही लेटा हुआ है, मेरे को अभी तक नहीं दिखा है। मैं यहाँ पे चारों बगल स्कोप ऑन करके देख रहा होता हूँ कि भाई ये सांप का बच्चा किधर लेट के बैठा हुआ है। बस देखते जाओ। यहाँ पे मेरा पूरा ध्यान मेरे ऊपर था, लेकिन भाई बंदा मेरे ऊपर नहीं, मेरे जस्ट आगे लेटा हुआ है। बस एक बार तुम लोग यहाँ पे देखो कि भाई ये सांप का बच्चा उस कंपाउंड में था और वो कंपाउंड से लेटते लेटते भाई देखो यहाँ पे आ गया। लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे गए हम लोग इस वाले भाई साहब को भी आराम से फिनिश करते हैं इसको मारने के बाद। अब यहाँ पे भाई two V two V one का फाइट है और तुम लोग भाई अभी ध्यान से बस किल फीड पे ध्यान देना। मैं यहाँ पे हील कर रहा होता हूँ और भाई मेरा पूरा ध्यान किल फीड पे था कि भाई कोई एक बंदा नॉक होगा मैं डायरेक्ट पुश करूँगा। मैं यहाँ पे आराम से हील कर रहा होता हूँ भाई, प्रॉपर बूस्ट मारा हूँ मैं। और अभी गाइस यहाँ पे जोन बनने में भाई कम से कम 20 से 25 सेकंड ही बचा है। और भाई अगर मैं 25 सेकंड के अंदर जोन के अंदर नहीं पहुँचा ना तो भाई यहाँ पे मेरा बचने का कोई चांस है नहीं। अभी के लिए जो एक सोलो बंदा बचा था उसने भाई देखो डुओ वाले बंदे का एक को नॉक किया है, और जो डुओ वाला बंदा बचा हुआ था भाई उसने इस वाले बंदे को, सोलो वाले बंदे को फिनिश कर दिया। मतलब यहाँ पे गाइस टू we one का फाइट है, एक बंदा ऑलरेडी नॉक हो रखा है। और भाई देखो मेरे सामने स्मोक हुआ, मैं डायरेक्ट स्मोक में पुश करूंगा। और भाई तुम लोग यहाँ पे देखो इन बंदों के साथ हम लोगों ने भाई कैसे सलमान खान वाली हरकतें की हैं। यहाँ पे मैं एक को फिनिश करता हूँ और भाई दूसरे बंदे को मेरा टीममेट आराम से फिनिश करेगा। फिलहाल तो गाइस यही था आज का वीडियो, अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, peace out, bye guys, bye. और तुम लोग मेरे को कमेंट करके ये बताओ कि भाई जैसे ही bgmi वापस से आता है तो भाई तुम लोग क्या कॉन्कर के लिए रैंक पुश करोगे या फिर नहीं करोगे। बाय।